तो गाइज इस वीडियो में हम मोटार बनाएंगे वो भी केरोसिंस का हम दोस्तों केरोसिंस के यानि कि मटी तेल की मज़से हम मोटार बनाएंगे इसमें हम पानी यूज नहीं करेंगे इसमें हम सिमेंट, सैंड और केरोसिंस के डाल के हम क्या करेंगे मोटार बनाएंगे और दोस्तो दोस्तो देख सकते हमारे पास यह सैंड है और यह सिमेंट है यह सिमेंट है और दोस्तो यह हमारे पास केरोशिन से मटी तेल देख सकते हो यह केरोशिन से तो हम क्या करेंगे मोटार बना रहे हैं और यह तीनों को मिक्स करेंगे जाब इसमें मटिते ब्राख रहे हैं और देखिए इसके बाद इसमें केसा होता है यानि कि जब हम इसको बोन्डिंग बनाई नी तो अच्छा से बोन्डिंग देगा की नी देगा को अ कि बाद है जी तो भाद है कि अजा को ये ये बनावा ये बनावाल कि ये पहाँ प्रूजद वर्याओ ये जिगारा जी वर्याँ और दो ये टो उष्ण है नाज हमने मटी तेल पुरा डाल दिया अच्में एक वीज़ के लिगा आखाखाओ केरो सिंस चाहिए हभी सुखा आई हो देखिए तो गाइज हमारा ड्राइब मोटार रेडी है ठीक है हमने केरो सिंस मोटार बनाए है ठीक है दोस्तों इसमें हम पानी थोड़ा भी युज़ नहीं किये हैं और इस यह हमारे पास फ्रेम है मल्ड है इसमें हम इसको प्लेज करेंगे और कल इसको हम देखेंगे वो नेक्स्ट वीडियो आपको देखाने वाले है इसका स्ट्रेंथ कैसा होगा यह बंडिंग अच्छा बनाया है कि नहीं ठी इसको अच्छा से फिल कर देते हैं और यह हमारा माल ढटेर हिजे दोस्तों ऴीसको अबला देते हैं किसी शाइडो में करते हैं और दोस्तों हम आपको क्या करते हैं यह बांकी का मोठार है इसको हम ब्रिक बोंडिंग में भी लगते हैं देते हैं और कल इसको हम चेकर एंगे एक किस थरा का स्टेंद बना रहा है तीक है दोस्तों यह पत्रा पूत प्लीस कर दित्या झाल झाल हमारा एक ब्रीक और बंडिंग चार फोर ब्रीक को हम जोड़के एक इस तरहा है हम इसको कल नेक्स्ट वीडियो में हम इसको चेक करेंगे किसका स्टेंथ किस तरह का है ठीके दोस्तों इसमें स्टेंथ किस तरह का मोटार से बनाते हैं हमारा मोटार से बना हुआ एक मोटार ब्लॉक है एक यह ब्लॉक हो गया और एक यह हो गया इस जिसमें हम ब्रीक को चार ब्रीक को हम एक उसको बॉंडिंग किये हुए हैं आप देख सकते हैं तो गाइज नेक्स्ट वीडियो में हैं